नमस्कार फ्रेंड्स, Sanatana Vichaar में आपका स्वागत है। आज हम जिस पुस्तक पे चर्चा कर रहे हैं वो है स्वामी विवेकानन्द की yoga the spiritual path, Karma Yoga, Bhakti Yoga, Raja Yoga, Jnana Yoga. ये पुस्तक के पब्लिशर ओम पब्लिकेशंस हैं। पुस्तक का मूल्य दो सौ पंचानवे रुपये है और इसमें कुल चार सौ चौंसठ पृष्ठ हैं। इस पुस्तक में स्वामी विवेकानन्द के एसेज, उनके उनके लिखे हुए विषयों पे चैप्टर्स और उनके लेक्चर्स, इन सब का एक कलेक्शन बना के कर्म योग, भक्ति योग, राज योग और ज्ञान योग पे ये पुस्तक है। ये इसका जो कंटेंट है, ये कंटेंट अलग-अलग नाम से अलग-अलग भाषाओं में एक साथ और कहीं-कहीं अलग-अलग, मतलब कर्म योग, भक्ति योग, राज योग और ज्ञान योग पे अलग-अलग पुस्तकें भी अवेलेबल हैं, आ, हिंदी में भी, इंग्लिश में भी, और काफ़ी सारे पब्लिशर्स हैं। रामकृष्ण मिशन की भी स्टॉल्स में, वेबसाइट पे ये कंटेंट अवेलेबल है। कुछ दिन पहले मैं रामकृष्ण मिशन के बुक स्टॉल पे था, वहाँ मैंने स्वामी विवेकानन्द की कर्म योग, भक्ति योग, राज योग और ज्ञान योग पे अलग-अलग पुस्तकें हिंदी और अंग्रेज़ी दोनों ही भाषाओं में देखी थी। उन पुस्तकों को मैंने स्टॉल में जब था तो टेबल ऑफ कंटेंट्स उनका देखा था, विषय सूची देखी थी और बस ऐसा ही पलट के देखा था, तो मुझे यही आइडिया है कि इस पुस्तक का और उन पुस्तकों में जो कंटेंट है वो सेम है। ये पुस्तक मैंने पूरी पढ़ी है, वो पुस्तकें मेरे पास हैं नहीं, वो मैंने पूरी पढ़ी नहीं है। ये मैंने ओम बुक्स के बुक शॉप से ली थी। उनके यहाँ ओम पब्लिकेशंस के ही तीन बुक्स लेने पे ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट था, आ, तो मैंने ओम पब्लिकेशन की तीन किताबें ली थी, जिनमें से एक किताब ये है। आ, जब मैंने भगवत गीता पढ़नी शुरू की थी तो आ, गीता तो मैंने पहली बार स्कूल में ही पढ़ी थी, जब हमारे संस्कृत के टीचर ने हमें वो पढ़ाना शुरू किया था। बट अब इस बार जब मैंने पढ़ना शुरू किया गीता, तो मैंने गीता प्रेस की एक छोटी सी गीता आती है जिसमें श्लोक और श्लोकार्थ होता है, बस कोई भाष्य या टीका ये सब नहीं होती, वो पढ़ी। फिर एक गीता प्रेस के ही महात्म्य सहित गीता आती है, वो पढ़ी। चिन्मया मिशन ट्रस्ट की स्वामी चिन्मयानंद की अंग्रेज़ी में द होली गीता आती है, वो पढ़ी। इस्कॉन की आ, Gita Bhagavad Shrimad Bhagavad Gita as it is यथारूप, वो पढ़ी। गीता प्रेस की ही गीता शांकर भाष्य पढ़ी, गीता प्रेस की ही गीता रामानुज भाष्य पढ़ी, फिर उपनिषद भी पढ़े। तो कई जगह कर्म योग, भक्ति योग, राजयोग, ज्ञान योग का कहीं भाष्य में, कहीं टीका में, कहीं गीता के श्लोक में ही इनकी चर्चा होती है। तो कहीं ना कहीं मेरे मन में थोड़ा सा इन आ, विषयों को लेके हल्का कन्फ्यूजन था और पूरी तरह से क्लियर नहीं था। बार बार मुझे दोहरा के श्लोकों को पढ़ना पड़ता था, अध्यायों को पढ़ना पड़ता था। फिर भी जब मैं दोबारा उनको पढ़ रहा होता था तो मुझे फिर से थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन हो जाता था। तो इस किताब ने बहुत हेल्प करी है थोड़ी क्लैरिटी देने में। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि अब इन टॉपिक पे मैं किसी तरह का एक्सपर्ट हूँ या ऐसा कुछ भी नहीं है, बट जो भी मेरा थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन था वो कुछ कम हो गया है, थोड़ी सी क्लैरिटी मिली है। क्योंकि इस किताब में इन चारों विषयों पे अलग अलग सेक्शन हैं, उनको डिवोटेड चैप्टर्स हैं और उसमें स्वामी विवेकानंद के एसेज हैं, उनके भाषण हैं, तो उससे काफ़ी क्लैरिटी मिलती है। ये चारों आपस में बिल्कुल ऐसा नहीं है कि एक दूसरे से अलग अलग हैं और चार अलग चीज़ें हैं, इनमें काफ़ी ओवरलैप है और एक दूसरे से रिलेटेड हैं, बट मूलतः जो भी इनमें डिफरेंसेस हैं और ये क्या हैं वो इस किताब से उस बारे में बहुत क्लैरिटी मिलती है। एक बार पीछे एक छोटा सा एक्सर्प्ट दिया हुआ है, वो मैं पढ़ के आपको सुना देता हूँ। Our main problem is to be free. It is evident then that until we realize ourselves as the Absolute, we cannot attain deliverance. Yet, there are various ways of attaining this realization. These methods have the generic name of yoga, to join, to join ourselves to our reality. These yogas, though divided into various groups, can principally be classed into four: Karma Yoga, Bhakti Yoga, Raj Yoga and Gyan Yoga. And as each is only a method leading indirectly to the realization of the Absolute, they are suited to different temperaments. Now it must be remembered that it is not that the assumed man becomes the real man or Absolute. There is no becoming with the Absolute. It is ever free, ever perfect, but the ignorance that has covered its nature for a time is to be removed. Therefore, the whole scope of all systems of yoga, and each religion represents one, is to clear up this ignorance and allow the Atman to restore its own nature. Swami Vivekananda combines the yogas of the Bhagavad Gita and Patanjali's Yoga Sutras with the wisdom of India's rich philosophical tradition in Yoga, the Spiritual Path, a definitive guide to self-realization. Uh, Book के शुरुआत में एक छोटी सी बायोग्राफी दी हुई है स्वामी विवेकानंद की। उसके बाद चारों योग पद्धतियों के बारे में एक छोटा सा सेक्शन, एक समरी टाइप है। उसके बाद हर का अपना अपना सेक्शन स्टार्ट हो रहा है। पहला कर्म योग का है जिसमें आठ चैप्टर हैं। उसके बाद भक्ति योग है जिसमें दस चैप्टर हैं। फिर राज योग है जिसमें आठ चैप्टर हैं। और उसके बाद सबसे बड़ा ज्ञान योग है जिसमें सोलह चैप्टर हैं। इनमें से कुछ चैप्टर्स हैं जो स्वामी विवेकानंद के भाषण हैं, कुछ एसेज हैं, कुछ आर्टिकल्स हैं और कुछ शायद एज चैप्टर ही लिखे गए हैं। तो जब आप इनके थ्रू ये पढ़ते हैं तो काफ़ी हद तक क्लैरिटी मिलती है, समझ में आता है, योग के बारे में आइडिया लगता है। और जैसा कि सनातन धर्म में निहित है, इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि जो भी चीज़ें लिखी हुई हैं वह बहुत सारे मार्ग हैं, बहुत सारे विश्वास हैं, अद्वैत है, विशिष्ट अद्वैत है, द्वैत है। तो जो भी जिनकी भी आप पुस्तक पढ़ रहे हैं वो उनका जिस विचारधारा पे, जिस मत पे विश्वास है वो उसी लहजे में लिखी होती है, वो उसी तरीके से प्रेजेंट की हुई होती है। तो ओपन माइंड के साथ पढ़ें और इससे काफ़ी काफ़ी अच्छी किताब है, इंटरेस्टिंग है और <clears throat> बहुत ही अच्छा आपको इन चारों योग पद्धतियों के बारे में, पद्धति शब्द यहाँ प्रयोग करना सही है कि नहीं वो मुझे पता नहीं, बट इन चारों योगों के बारे में बहुत ही अच्छा आपको एक्सपोजर देगी। आशा करता हूँ इस वीडियो से इस किताब के बारे में आपको जो जानकारी मिली है उसे इस सब्जेक्ट मैटर को, चाहे वो इसी किताब से हो या कोई और पब्लिशर की कोई और किताब कोई और भाषा में हो, पढ़ने की प्रेरणा मिली होगी। आ, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।